चलो दोस्तों, शुरू करते हैं बारह Ghodo Ka Rath. बहुत ही अच्छी कॉमिक्स है दोस्तों, ध्यान से सुनना। खांडवप्रस्थ के राजा थे अश्वप्रस्थ। शिकार के इतने शौकीन कि जंगल में दूर दूर तक अकेले ही निकल जाया करते थे, जिन्हें हर समय रहती थी एक नए शिकार की तलाश। कल हमने बब्बर शेर का शिकार किया था, आज किसकी बारी है? उनका इकलौता पुत्र राजकुमार अतुल प्रस्थ, जो अक्सर अश्वप्रस्थ की इस आदत से परेशान होकर जिरह किया करता। पिताजी, अब आपको अपनी शिकार की आदत का त्याग करना चाहिए। ईश्वर न करे अगर आपको कुछ हो गया तो इस राज्य के भविष्य का क्या होगा? राजा सुप्रस्थ बात को हँसी में उड़ा देते, यह कहकर, हाँ हाँ, जिस राजा के पास तुम जैसा पराक्रमी, बुद्धिमान व होनहारी उत्तराधिकारी हो, उसे राज्य की परवाह करने की क्या आवश्यकता है? क्या पुत्र, हम जो अब शीघ्र ही राज्य की ज़िम्मेदारी तुम्हें सौंप कर निर्भय होकर शिकार का आनंद लेना चाहते हैं। अतुल प्रस्थ भी उनकी शिकार की आदत को न बदल सका। हाँ हाँ, आज कोई जानवर दिखाई नहीं पड़ रहा, लगता है हमें देखते सब छुट्टी पर चले गए हैं। हाँ हाँ, उधर जंगल में ही कोई और भी निकला था शिकार पर। शिकार, हाँ हाँ, जिसकी एक आवाज़ पर वन्य प्राणियों में मच गई थी खलबली। कौन फटकता साक्षात मौत के उस दूत के निकट। खोपड़दंत आज पशुओं के स्थान पर करेगा कोई नया शिकार। हा हा। राजा सुप्रस्थ उस विचित्र राक्षस को देखकर चौंक पड़े। अरे यह कैसा विचित्र राक्षस, अगर यह नगर में प्रवेश कर गया तो न जाने कितने इंसानों की मौत बन जाएगा। खोपड़दंत की निगाहें भी अपने शिकार पर ही लगी थी। शिकार, नया शिकार मानव। राजा सुप्रस्थ के धनुष से छूटे निक, छूट निकले तीर। राजा सुप्रस्थ के हाथों आज तेरी मृत्यु निश्चित। अरे दुष्ट राक्षस। खोपड़दंत से टकरा कर छितरा गए सुप्रस्थ के सारे तीर। टिन टिन। हा हा, अरे तुच्छ मानव, यह क्या करता है? चूहा होकर शेर से लड़ता है। उफ, इसका जिस्म तो कठोर धातु का बना लगता है, इस पर मेरा तीरों का आक्रमण व्यर्थ ही जाएगा। राजा सुप्रस्थ ने पहले कुछ सोचा, फिर एकाक रथ का घोड़ा एक और दौड़ा दिया। इस समय से उलझना उचित नहीं, यह कोई शैतानी शक्तियों का स्वामी लगता है, शिकार भाग रहा है। राजा सुप्रथ ने रथ को सर पर दौड़ाया। अश्वप्रस्थ, तू जितना भी भगा ले रथ पर मुझसे नहीं बच पाएगा, तीनों लोकों में मुझसे तेज कोई नहीं दौड़ सकता। हा हा। उसी समय संयोग से आकाश मार्ग से गुजर रहे नारद जी के कानों में खोपड़दंत के कहे हुए शब्द पड़ गए। वो वह राक्षस उस मानव का भक्षण करने के लिए उसे पकड़ने की चेष्टा कर रहा है। ठीक उसी पल राजा सुप्रस्थ के रथ का घोड़ा जा टकरा राह में आ गए वृक्ष से और खड़ा को नहीं। उछलने के साथ ही राजा सुप्रस्थ का सिर टकराया एक चट्टान से आ। यह देख खोपड़दंत ने एक भयानक कटास लगाया, हाँ, आखिर मैंने पकड़ ही लिया तुझे। वह दृश्य देख नारद की आँखों में क्रोध बरस पड़ा। नारायण नारायण, मेरी आँखों के सामने इसने एक निरीह प्राणी की हत्या कर डाली है। दुष्ट राक्षस पूरी मानवता के लिए खतरा, इसे इसका सबक सिखाना होगा। खोपड़दंत ने अपने शिकार को दबोचने के लिए हाथ आगे बढ़ाया ही था कि ठहर जाओ खोपड़दंत।
नारद मुनि, क्यों खोपड़दंत, अभी क्या कह रहे थे तुम? तीनों लोकों में तुमसे अधिक तीव्र गति के साथ कोई नहीं भाग सकता। तीनों लोकों में क्या कोई ऐसा वाहन या प्राणी है जो मुझसे अधिक तीव्रता के साथ दौड़ता हो? निसंदेह है खोपड़दंत। खोपड़दंत के मस्तिष्क पर बल पड़ गए। कौन है वो? भगवान सूर्य का बारह Ghodo Ka Rath, जिस पर सवार होकर भगवान सूर्य पूरे ब्राह्मण का चक्कर लगाते हो। क्यों चक्कर आ गया ना ये सुनकर? मुनिवर, क्या मैं उस रथ को प्राप्त नहीं कर सकता? नारायण नारायण, यह तो मैं नहीं कह सकता, किंतु इतना अवश्य जानता हूँ कि प्रत्येक शरद पूर्णिमा की रात को सूर्य की पुत्री सूर्यदा पृथ्वी पर भ्रमण करने के लिए उतरती है, तब शायद कुछ हो सके। इतना कहने के साथ ही नारद जी वहां से अदृश्य हो गए और खोपड़दंत की आंखें सिकुड़ गई सोचने के अंदाज में। शरद पूर्णिमा की रात्रि सूर्य की पुत्री सूर्यदा, अब तो मैं सूर्य रथ हासिल करने के पश्चात ही शिकार को हाथ लगाऊंगा, किंतु सूर्य के प्रकोप से अपनी रक्षा करने के लिए पहले मुझे भगवान विष्णु की कठोर तपस्या कर करके उन्हें प्रसन्न करना होगा। गुफा में जाकर खोपड़दंत भगवान विष्णु की कठोर साधना में जुट गया। इधर राजकुमार अतुल प्रस्थ, सेनापति सुबह से संध्या गिरा, ये पिताश्री अभी तक शिकार से नहीं लौटे। मैंने सैनिकों को महाराज की खोज में भेजा राजकुमार, जब तक वे सैनिक नहीं लौटाते कुछ नहीं कहा जा सकता। संध्या से रात्रि और फिर रात्रि से हो गई सुबह। महाराज अभी तक नहीं लौटे। तब हम महाराज की खोज में जाएंगे सेनापति, इसी समय आप और महामंत्री जी राजकार्य देखेंगे, जैसे आप क्या गया। राजकुमार अतुल पर सैनिकों के साथ निकल पड़ा महाराज की खोज में। ईश्वर न करे उन पर कोई संकट आ पड़ा हो। शीघ्र ही महाराज अक्सर इसी वन मार्केट के लिए आया करते थे राजकुमार। महाराज की खोज करने के लिए विभिन्न दिशाओं में चले जाओ सैनिकों। दिवस, सप्ताह और फिर माँ। पिताश्री आपको ढूंढे बगैर महल नहीं जाऊंगा मैं। पिता की तलाश में भूखा प्यासा राजकुमार वन में भटकता रहा। उधर खोपड़दंत की कठोर तपस्या से प्रसन्न हुए भगवान विष्णु। जागो वत्स, आंखें खोलो। भगवान विष्णु, मैं धन्य हुआ आपके दर्शन पाकर। हम तुमसे प्रसन्न हुए वत्स खोपड़दंत, इच्छा करो, क्या वर मांगते हो? मुझे वर दे प्रभु की मेरी मेरी मृत्यु किसी ईश्वरीय शक्ति के हाथों न हो। भगत की इच्छा पूर्ण कर दी भगवान ने। तथास्तु। परसों न उठा खोपड़दंत, आप धन्य है प्रभु। अगले पल एक भयानक अट्टाहास लगा उठा वह, हा, अब सवय भगवान विष्णु भी मेरा हित नहीं कर सकते। शरद पूर्णिमा की संध्या। आप पिताश्री, क्या आपकी तलाश में यूं ही भटकता रहूंगा मैं? आप कहाँ हैं, कहाँ हैं आप पिताश्री, सामने क्यों नहीं आते? यही वह क्षण था जबकि आश्चर्य के साथ फैल गए राजकुमार अतुल प्रस्थ के नेत्र। अशव पिताजी के रथ का शव।
रोमांच से भर उठा अतुल प्रस्थ। मैं ससों को हज़ारों में भी पहचान सकता हूँ, यह पिताश्री के रथ का घोड़ा है। वो इसका मतलब पिताश्री भी आसपास ही होंगे। हिन राजकुमार अतुल प्रस्थ को देखते घोड़ा भी उछलने लगा। घोड़े को बेचैनी के साथ उछलता देख व्यग्रता के साथ चीख उठा अतुल प्रस्थ। हाँ हाँ बताओ, तुम ज़रूर जानते हो कि मेरे पिताश्री पर क्या गुजरी, कहाँ है वे? बताओ दोस्त, शीघ्र बताओ। यह सांकेतिक अंदाज में कुछ कहने की चेष्टा कर रहा है, इसे खोल देना चाहिए। हिन गुर। रस्सी की एक गांठ ही खोल पाया था वह, खोल पाया था वह कि तभी, उफ, यह क्या? सामने खड़ा था एक भयंकर राक्षस। ओए, कौन है तू जो मेरे भोजन को खोल रहा है? मैं तुझे नहीं छोड़ूँगा, अपना भोजन बनाऊँगा तुझे। हा हा। राक्षस ने अतुल प्रस्थ पर प्रहार किया। ओ, इससे निपटना होगा। दूसरे पल अतुल प्रस्थ की तलवार उसके हाथ में थी। अब देखता हूँ कि मैं तेरा भोजन बनता हूँ या तू जंगली जानवरों का। हा हा। राक्षस ने पुनः अतुल प्रस्थ पर वार किया। खटाक। इसी क्षण राक्षस की पीठ पर पड़ी घोड़ों, घोड़े की पावों की ठोकर। हिंद। खूब बाल बाल बचा मैं इसके सींग से। वाह, तुम्हें तो अश्वराज की उपाधि मिलनी चाहिए प्यारे घोड़े। घोड़े के पाँव की ठोकर से उछलकर जैसे राक्षस राजकुमार अतुल प्रस्थ के निकट गिरा, खच आ। तत्पश्चात अब तुम मुझे ले चलोगे अपने स्वामी के पास। हिन हिन। बंधन मुक्त होते राजा अश्वप्रस्थ के रथ का घोड़ा तेज़ी से एक ओर को भाग पड़ा। अब यह बात साबित हो चुकी है कि पिताजी अवश्य किसी संकट का सामना कर चुके हैं। उफ। घोड़ा जिस स्थान पर पहुंचकर रुका, वहाँ का दृश्य देखते राजकुमार अतुल प्रस्थ के मस्तिष्क में एक साथ कई अनजानी आशंकाओं ने जन्म लिया। पिताश्री का रथ और कुछ देर दूर एक चट्टान पर निगाह पड़ते ही, पिताश्री नहीं, उफ। कितनी देर वह अपने पिता के शव से लिपटा रोता रहा। आपका यह हर्ष किसने किया पिताश्री, मैं उसे जीवित नहीं छोड़ूँगा। तभी तीव्र प्रकाश से वह स्थान रोशन हो उठा। उफ, यह चमक, यह प्रकाश कैसा? आकाश से पृथ्वी पर उतरती उस अप्सरा को देखकर दंग रह गया वह। इसके जिस्म से तो दिव्य प्रकाश फूट रहा है। कौन है यह अद्भुत सुंदरी? उस अद्भुत सुंदरी के कदम पृथ्वी से टकराए। वह पृथ्वी का भ्रमण कर चित्त प्रसन्न हो उठता है। सचमुच सूर्यपुत्री सूर्योदय इस रात्रि की हमें भी बड़ी बेसब्री से प्रतीक्षा रहती है। किंतु क्या जानती थी सूर्योदय की संकट, सूर्योदय की संकट निकट ही है। मुझे मुझे भी थी इसी पल की प्रतीक्षा। ओ कौन है ये गुस्ताख? प्रेम से खोपड़दंत कह सकती हो तुम मुझे। अब तुम मेरी बंदनी हो। हा हा। सूर्य शक्ति के कारण मुझे स्पर्श करते इसे तो भस्म हो जाना चाहिए था। अवश्य इस शैतान को कोई दिव्य शक्ति प्राप्त है। राजकुमार अतुल पर ठगासा खड़ा था। यह राक्षस कौन है? मुझे इस अद्वितीय सुंदरी को इस राक्षस के चमूल से छुड़ाना चाहिए। अगले पल, दुष्ट राक्षस छोड़ दे इसे। तू कौन है मच्छर? महावीर राजा अस्तप्रस्थ का पुत्र अतुल प्रस्थ। हा हा, महावीर राजा अश्वप्रस्थ बच्चे वह मेरे हाथों मारा गया था। हा हा।
यह सुनते तुलप्रस्थ की आँखें क्रोध से जल उठी। ओ तो तू यह हत्यारा, अब अब तुझे मेरे हाथों मृत्यु से कोई नहीं बचा सकता। राजकुमार अतुलप्रस्थ की तलवार का भरपूर वार पड़ा खोपड़दंत की कलाई पर। उफ, यह शैतान इस निर्दोष युवक की हत्या कर डालेगा क्या? टनाक। अतुलप्रस्थ ने पैतरा बदलकर पुनः उस पर वार किया। ओ, यह किसी धातु का बना है क्या? टनाक। तूने बहुत चला ली तलवार, अब मेरी बारी है वार करने की। आ। राक्षस का घूसा खाकर अतुलप्रस्थ गिरा दूर जाकर। खोपड़दंत सूर्यदा की सखियों से मुखातिब हुआ। तुम अभी तक भागे नहीं, चलो भाग जाओ, अच्छे बच्चों की तरह कहना मानो। खोपड़दंत ने सूर्यदा को कंधे पर लाद लिया। नहीं, हे पिताश्री, हे पिताश्री, मेरी मदद करे, मुझे इस दुष्ट से बचाए। सूर्यदा की पुकार जा पहुँची सूर्य भगवान तक। पिताश्री रक्षा करे, पिताश्री। सूर्यदा दिए दर्पण ने दिखाई सूर्यदा। सूर्यदा को बंदनी बना लिया उस राक्षस ने, बचाओ। इस दुष्ट राक्षस को मृत्यु से कोई नहीं बचा सकेगा। भगवान सूर्य के नेत्रों से विध्वंस सूर्य किरणें निकलकर दर्पण में दिखाई पड़ते राक्षस खोपड़दंत से टकराई। चलते चलते चौंक कर रुका खोपड़दंत। ओ यह क्या, किस अदृश्य शक्ति ने मुझ किसी अदृश्य किस अदृश्य शक्ति ने मुझ पर यह प्रहार किया था? पिताश्री की सूर्य किरणें दुष्ट, अब तू नहीं बचेगा। तुम्हारे पिता सूर्य की कोई भी शक्ति मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। आहा, देख लो, सूर्य किरणें मेरा कुछ भी अहित नहीं कर पाई। हा हा। तुम्हारे पिता सूर्य तक अगर मेरी आवाज़ पहुँच रही है तो वे सुन ले। तुम्हारी वापसी की एवज में मुझे चाहिए सूर्य रथ, बारह घोड़ों का सूर्य रथ। हा हा। और मुझ पर अगला प्रहार करने की चेष्टा भी न करे। भगवान विष्णु के वरदान के फलस्वरूप किसी भी ईश्वरीय शक्ति के आक्रमण का मुझ पर कोई असर न होगा। हा हा। यह कहकर खोपड़दंत पहुँचा उस गुफा में। जब तक तुम्हारे पिता का रथ मुझे नहीं मिल जाता, तुम रहोगे यहाँ। आ। उधर भगवान सूर्य अब भी व्रत से खड़े थे दिव्य दर्पण के सामने। सूर्य रथ कदापि नहीं असंभव। अगर सूर्य रथ उस शैतान को सौंप दिया तो पृथ्वी पर प्रलय मच जाएगी। सूर्योदय नहीं होगा वहाँ। किंतु किंतु हम सूर्योदय के प्राणों की रक्षा कैसे करें? फिर भगवान विष्णु अब मुझे संकट से बचा सकते हैं। अपने रथ पर सवार होकर भगवान सूर्य चल पड़े भगवान विष्णु के पास। शेषनाग पर विराजमान भगवान विष्णु सूर्योदय के विषय में सुन गंभीर हो उठे। वो खोपड़दंत हमसे वह वर मांग कर अपनी सुरक्षा की व्यवस्था पहले कर चुका है और उसकी कठोर तपस्या के कारण हम भी उसे वर देने के लिए मजबूर थे। किंतु भगवान अभी संकट से मैं सूर्योदय के प्राणों की रक्षा कैसे करूँ? आपको सूर्यरथ उसे देना होगा। सूर्य क्या? किंतु सूर्यरथ लिए बिना वह सूर्योदय को हरगिज न छोड़ेगा। और हम यह भी जानते हैं कि अगर सूर्यरथ उसे सौंप दिया गया तो पृथ्वी पर हलचल मच जाएगी और हमारे वर के कारण हम सभी भी चाहे तो अब उसे नहीं मार सकते। तब फिर उस इस स्थिति से हम कैसे निपटेंगे?
सूर्य, पहले आप सूर्यरथ खोपड़दंत को सौंप कर अपनी पुत्री सूर्यदा को तो मुक्त करा ले, जैसा आप उचित समझे भगवान। और सूर्य अपने रथ पर सवार होकर चल पड़े पृथ्वी की ओर। वो कितने मजबूर हो गए हैं हम। खोपड़दंत की गुफा के बाहर जाकर रुका रथ। और जहाँ चौक पड़ी थी सूर्यदा, वही साक्षात सूर्य को सामने देख खोपड़दंत ठाका लगाकर हंस पड़ा। हा हा, तुम्हें आना ही पड़ा सूर्य, जाली में पुत्री का स्नेह, हा हा। पिताश्री। क्रोधित सूर्य जो एक बार किसी पर कहर भरी दृष्टि भी डाले तो वह हो जाए भस्म, किंतु दुष्ट खोपड़दंत सूर्यरथ हम तो तुझे सौंप रहे हैं, जा गुफा के बाहर खड़ा है हमारा रथ। ओ खोपड़दंत ने अपना अधिकार कर लिया रथ पर। चलो, जब तक मैं रथ पर सवार नहीं हो जाता तब तक तुम भी मेरे साथ रहोगे। हाँ हाँ, सूर्यरथ अब मेरे अधीन है, अब मुझसे तेज कोई नहीं है ब्रह्मांड में। खोपड़दंत, हमने सूर्यरथ तुझे सौंप दिया, अब हमारी पुत्री को मुक्त कर दे दुष्ट। ओ सूर्यदा को मुक्त कर दूं? कुटिल मुस्कुराहट के साथ बड़ी धूर्तता के साथ क्या उठावे, सूर्यदा बनेगी मेरी पत्नी। नहीं। द्रुत वेग के साथ रथ लेकर भागा खोपड़दंत। अब मुझे कोई नहीं पकड़ सकता, पिताश्री बचाइए पिताश्री। भोचके से खड़े रह गए भगवान सूर्य। धोखेबाज मेरी पुत्री को भी ले गया। भगवान सूर्य भागे भागे पहुंचे वापस भगवान विष्णु के पास। भगवान वह दुष्ट तो हम सब जानते हैं सूर्य, अब अब मैं क्या करूं? इस संकट का निवारण केवल एक ही मानव कर सकता है। मानव भला मानव कैसे करेगा उस महाबली शैतान का सामना? वह मानव कोई साधारण मानव नहीं है सूर्य। कभी नागलोक का राजा हुआ करता था वह, किंतु अब वह तिलस्मी देव के रूप में पृथ्वी पर दुष्टों का नाश कर मानव के कल्याण के कार्यों में लगा है। उसके पास बहुत सी अलौकिक शक्तियां हैं। और इसे देखो, ये राजकुमार अतुल प्रस्थ है, जो शैतान खोपड़दंत से उस समय युद्ध करता हुआ मूर्छित हो गया जब वह दुष्ट खोपड़दंत सूर्यदा का अपहरण कर रहा था। तिलस्मी देव संकट में फंसे मानवों की पुकार सुनकर उनकी रक्षा करने अवश्य पहुंचते हैं। हम इस युवक की मूर्छा दूर कर इसके मन मस्तिष्क में तिलस्मी देव का प्रतिबिंब उत्पन्न करते हैं, ताकि सूर्यदा की रक्षा के लिए वह तिलस्मी देव को पुकार सके। ओ तिलस्मी देव वह शक्ति है जो ईश्वर नहीं है। तिलस्मी देव, मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि सूर्यदा को उस राक्षस के चंगुल से छुड़ाने और उस राक्षस को समाप्त करने में तिलस्मी देव मेरी मदद कर सकते हैं। हे तिलस्मी देव, मेरी मदद कीजिए, उस दुष्ट राक्षस के सहार में मेरी मदद कीजिए। गूंज उठी तिलस्मी देव घाटी अतुल प्रस्थ की पुकारों से। मदद तिलस्मी देव मदद। राजकुमार अतुल प्रस्थ की पुकार, सूर्यपुत्री सूर्यदा पूरी, पूरी मानवता संकट में है। अतुल प्रस्थ के सामने तिलस्मी देव प्रकट हो गए। तिलस्मी देव, हम आ गए राजकुमार अतुल प्रस्थ। तिलस्मी देव के होठ हिले। अतुल प्रस्थ, तुम्हारे पिता का तारा सूर्यरथ का ठग सूर्यपुत्री सूर्यदा का अपहरण करता खोपड़दंत अब जीवित नहीं बचना चाहिए। मेरे हाथ उस शैतान का अंत कर देने के लिए मचल रहे हैं तिलस्मी देव, किंतु मैं जानता हूँ तुम क्या कहना चाहते हो। घबराओ नहीं, मैं तुम्हें अग्नि ताप शक्ति दे रहा हूँ। इस शक्ति से तुम उसका वध कर सकोगे। उस शैतान के निकट कहीं एक दिया भी रोशन होगा, जो तुम उस दिए की लो में प्रकट हो सकते हो। अतुल पस्त। उधर खोपड़दंत अपनी गुफा के कक्ष में, सूर्यदा मैं जाता हूँ शिकार पर, जल्दी लौटूँगा और तब तक इस जादुई दर्पण के कारण तुम हर पल मेरी निगाहों के सामने रहोगे। भागने की चेष्टा न करना, क्योंकि अब मुझे तीनों लोगों की दूरी नाप कर तुम तक पहुँचने में केवल कुछ ही पल लगेंगे। खोपड़दंत के बाहर जाते सूर्यदा परेशान सी बड़बड़ा उठी। आ, क्या अब मुझे सदैव इस शैतान की कैद में रहना होगा? कदापि नहीं सूर्यदा। इस नए स्वर को सुनकर चौंक पड़ी सूर्यदा। कौन कौन है यहाँ? मैं हूँ सूर्यदा राजकुमार अतुलप्रस्थ। दिए की लो से निकलकर अतुलप्रस्थ सामने आ खड़ा हुआ। तुम तिलस्मी देव की कृपा से मैं तुम तक पहुँचने में सफल हुआ हूँ सूर्यदा। अब वह दुष्ट खोपड़दंत भी नहीं बचेगा। कहाँ है वो शैतान? उसी पल चौक पड़ा था खोपड़दंत भी। यह शैतान कहाँ से आ पहुँचा सूर्यदा के निकट? सूर्यरथ वापस उड़ चला प्रकाश की गति से। अभी पकड़कर मार डालूँगा उसे। और कहाँ है वो, कहाँ है वो? उसकी मौत आ गई है। खैर भरे शोर में धाड़ उठा खोपड़दंत। मरेगा तू मरेगा, मैं तैयार हूँ, आ मार मुझे। हाँ। खोपड़दंत की खोपड़ी की टक्कर से उछल पड़ा तुलपस धड़ाक का। तेरा दुर्भाग्य तुझे यहाँ ले आया है मूर्ख। उफ, बड़ी फुर्ती के साथ ये वार किए थे खोपड़दंत ने। तिलस्मी देव का स्वर तुलप्रस्थ के कानों में गूंजा। अब वत्स तुलप्रस्थ, इस शैतान का मुकाबला करो। उधर खोपड़दंत ने उतार लिया गजराज गजराज का दांत। यह नुकीला दांत तेरा पेट फाड़ दे तो बहुत तड़प कर मरेगा तू। खोपड़दंत ने हाथी के हाथ दांत का वार तुलप्रस्थ पर किया। तड़ाक, उफ, यह तो पेट ही फाड़ डालता। इस बार खोपड़दंत के वार से अपनी रक्षा करने के साथ ही तुलप्रस्थ ने भी वार किया। तड़ाक। अतुल ने तलवार निकाल ली, लेकिन यह क्या रे, तलवार की मुठ ही पिघल गई। अपने भीतर संचार करती अग्नि ताप शक्ति का कमाल देखकर वह चमत्कृत तो उठा। वो खोपड़दंत नाम के इस राक्षस का जिस्म भी तो धातु का ही बना है। खोपड़दंत ने शक्तिशाली घूसों का प्रहार किया उस पर, किंतु जय तिलस्मी देव, जय तिलस्मी देव, जय तिलस्मी देव। मेरा हाथ नहीं, उफ, यह कोई ईश्वरीय शक्ति भी नहीं है। क्रोध से पागल हुआ खोपड़दंत अतुल पर झपटा और इस बार अतुल पस्त ने थाम लिया उसका दूसरा हाथ भी। जय तिलस्मी देव, यह गया तेरा दूसरा हाथ भी शैतान। सूर्यदा नफरत व घृणा से भरी चीख पड़ी। अतुल पस्त, अब जल्दी से समाप्त कर दो इस शैतान को। खोपड़दंत को भी शायद अपना अंत दिखाई पड़ गया था। नहीं, मैं सूर्य रथ लेकर भाग जाऊँगा और एक महान यज्ञ पर अपने दोनों हाथ वापस पाऊँगा। एक महान यज्ञ कर अपने दोनों हाथ वापस पाऊँगा।
कक्ष से गायब हो गया अतुलप्रस्थ भी। अब तू नहीं, अब तू कहीं भाग नहीं सकेगा। गुफा द्वार पर रखी मशाल से प्रकट हुआ अतुलप्रस्थ। कहाँ भागता अपनी मृत्यु के हाथों से बचकर। अतुलप्रस्थ ने अपनी गर्दन अपने हाथों के शिकंजे में, अतुलप्रस्थ ने उसकी गर्दन अपने हाथों के शिकंजे में जकड़ ली। अब तेरी यह लंबी गर्दन छोटी ज़रूर हो जाएगी। नहीं। शिगरी, आ टनाक। एक तेज चीख गूंजी और खोपड़दंत का भारी भरकम निर्जीव शरीर नीचे आ पड़ा। बधाई हो अतुलप्रस्थ, तुम विजयी रहे। अचानक अतुलप्रस्थ के जिस्म पर लपलपाती अग्नि लुप्त हो गई और एक स्वर गूंज उठा। बस अतुलप्रस्थ, इस शैतान की मृत्यु के साथ ही तुम्हें दी अपनी शक्ति हम वापस ले रहे हैं। खुश रहो। जय हो तिलस्मी देव। तभी प्रकट हुए सूर्यदेव। पिताश्री, भगवान सूर्य, मेरा धन्य हो तिलस्मी देव, तुमने न केवल हमारी पुत्री की रक्षा की है, बल्कि आज संपूर्ण मानवता को तबाही से बचा लिया है। मेरा तो यही जीवन है भगवान। पुत्र अतुलप्रस्थ, हमने यह फैसला किया कि हम अपनी पुत्री का हाथ तुम्हारे हाथ में दे दे। क्यों पुत्र, क्या तुम्हें यह स्वीकार है? किंतु भगवान, तभी बोले तिलस्मी देव, सूर्य स्वयं इस संबंध के इच्छुक है पुत्र अतुलप्रस्थ। जो आज्ञा प्रभु, आज से इक्कीसवें दिन तुम्हारे राजगुरु कपिल ब्रह्मा को एक यज्ञ करना होगा। उसी यज्ञ से सूर्यदा मानव रूप में प्रकट होगी और तुम्हारे गले में वर मारा, मारा डालेगी। उसके बाद एकाक तिलस्मीदेव सूर्य सूर्यदा और बारह Ghodo Ka Rath सभी वहाँ से अदृश्य हो गए। आज धन्य हो गया मैं। तब जाकर अतुलप्रस्थ ने पिता का शरीर महल में ले जाकर उनका अंतिम संस्कार किया और उधर खोपड़दंत की लाश देखते नारद जी के होठों पर थी एक मधुर मुस्कान। आखिर दुष्ट खोपड़दंत का अंत हो गया, उसे अपनी दुष्टता का दंड मिल ही गया। नारायण नारायण। इक्कीसवें दिन राजकुमार ने यज्ञ किया। यज्ञ में से प्रकट हुई सूर्यदा। सूर्यदा, इस प्रकार सूर्यदा ने वरमाला डालकर अतुलप्रस्थ को पहना दी और तिलस्मी देव की कृपा से दोनों सुखपूर्वक रहने लगे। समाप्त दोस्तों, अच्छी कहानी थी, जरूर लाइक सब्सक्राइब करना।